हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है sanjeev kumar jindal. मैं पिछले 26 सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं और इतने सालों के एक्सपीरियंस के दम से ही मैं आपके लिए फुल टाइम जॉब और पार्ट टाइम जॉब से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। दोस्तों, आपके इस नए पुराने मोबाइल फोन में जिसमें आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, एक बहुत ही बड़ा खजाना छिपा हुआ है और आपको इस खजाने की हवा तक नहीं लगी है, अभी तक आपको जानकारी ही नहीं है। जी हां, मेरा विश्वास कीजिए, आपके इसी नए पुराने मोबाइल फोन में एक बहुत बड़ा खजाना छिपा हुआ है। आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि वो जो खजाना है वो आपके फोन में पड़े हुए नए पुराने फोटोग्राफ्स ही हैं। दोस्तों, किसी भी तरह के फोटोग्राफ्स जो आपके मोबाइल फोन में पड़े हैं, जैसे कि आपकी अपनी सेल्फियां, आपके दोस्तों के साथ ग्रुप में खींचे हुए फोटोग्राफ्स, आपके परिवार में खींचे हुए फोटोग्राफ्स, आपके स्कूल, कॉलेज या ऑफिस में खींचे हुए फोटोग्राफ्स, आपने सड़कों पे चलते हुए, मार्केट में या बाजार में या किसी दुकान में या किसी रेस्टोरेंट में खाते हुए अपने अगर कुछ फोटोग्राफ्स खींचे हैं, मतलब किसी भी तरह के फोटोग्राफ्स, आपके फोन में पड़ा एक एक फोटोग्राफ आपको 1000 से 6000 रुपए तक कमा के दे सकता है। एक जर्मनी में बेस्ड कंपनी है, उसकी एक फोटो सेलिंग वेबसाइट है और मोबाइल ऐप भी है, उसका नाम है EyeEm। जी हां, EyeEm। इसी फोटो सेलिंग मोबाइल ऐप के ऊपर आपने अपने मोबाइल फोन में पड़े हुए फोटोग्राफ्स को अपलोड कर देना है और जैसे जैसे आपके ये फोटोग्राफ्स बिकते जाएंगे, आपकी कमाई यूएस डॉलर्स में या यूरोज में होती जाएगी और पैसा आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में पहुंचता रहेगा। आप में से ज्यादातर लोगों के दिमाग में यह बात अवश्य आ रही होगी कि यार हमारे मोबाइल फोन में पड़े हुए नए पुराने फोटोग्राफ्स को कोई क्यों खरीदेगा और वो भी 1000 से 6000 रुपया प्रति फोटोग्राफ पे करके। देखिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं। देखिए दोस्तों, हमारे भारत देश की आबादी 130 करोड़ से ज्यादा है, यानी कि भारत दुनिया की एक सबसे बड़ी मार्केट है, एक बहुत बड़ा बाजार है, यहां पर करोड़ों कस्टमर्स हैं, बहुत बड़ी मिडिल क्लास है। सारी दुनिया में फैली हुई छोटी बड़ी लाखों कंपनियां आपस में होड़ करती हैं कि वो भारत में अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को बेच सकें। तो यही पूरी दुनिया में फैली हुई छोटी बड़ी कंपनियां आपके फोटोग्राफ्स को खरीदना चाहती हैं, क्योंकि इन्हीं छोटी बड़ी दुनिया भर में फैली हुई कंपनियों को अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के विज्ञापन बनाने होते हैं और उन विज्ञापनों को फिर भारत में टारगेट करने के लिए अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम वगैरह या वेबसाइट्स के ऊपर या ऑनलाइन सर्च में कहीं ना कहीं दिखाना होता है, ताकि करोड़ों भारतीय ग्राहक इन विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट्स को देखें और इन कंपनियों के प्रोडक्ट्स या सर्विसेज को खरीदें। तो इन भारत को टारगेट करके बनाए जाने वाले विज्ञापनों या प्रमोशनल मटेरियल के लिए भारत के ही लोगों की और जगहों की फोटोग्राफ्स की आवश्यकता पड़ती ही है। अलग अलग तरह के भारतीय चेहरों की आवश्यकता पड़ती है। भारत में 23-24 से ज्यादा राज्य हैं। हर राज्य में रहने वाला व्यक्ति उनके कॉम्प्लेक्शन और चेहरे के हाव भाव की वजह से डिफरेंट होता है दोस्तों। तो भारत के हर राज्य के व्यक्तियों की अलग अलग फोटोग्राफ्स की आवश्यकता पड़ती है। महिला और पुरुष दोनों के फोटोग्राफ्स की आवश्यकता पड़ती है। इसके अलावा जो भारतीय परिवार हैं उनके ग्रुप फोटोग्राफ्स की आवश्यकता पड़ती है। भारत के त्योहारों के फोटोग्राफ्स की आवश्यकता पड़ती है। भारतीय बाजारों, सड़कों, गलियों, मार्केट प्लेस, पहाड़ों, नदियों, समुंदर के किनारों के फोटोग्राफ्स की आवश्यकता पड़ती है। और अगर अभी तक आपके मोबाइल फोन में ज्यादा फोटोग्राफ्स नहीं हैं तो आप चिंता मत कीजिए, आप आज से ही फोटोग्राफ्स खींचना शुरू कर सकते हैं। मोबाइल फोन आपकी जेब में रहता है, जब भी आप बाहर निकले कोई इंटरेस्टिंग सा सब्जेक्ट या कोई चीज दिखे तो आप फोटोज खींचते चले जाइए। आप कोशिश ये करें कि ज्यादा से ज्यादा फोटोग्राफ्स अपने मोबाइल फोन के बैक कैमरा से खींचें, क्योंकि जो आपके मोबाइल फोन का बैक कैमरा होता है उसमें मेगापिक्सल्स ज्यादा होते हैं। हालांकि आप अपने मोबाइल फोन के फ्रंट कैमरा से भी फोटोग्राफ्स खींच सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए दोस्तों, काम इस तरह से होगा। सबसे पहले 100% free EyeEm photo selling mobile app को अपने मोबाइल फोन में डाउनलोड कर लेना है। कोई एंट्री फी या रजिस्ट्रेशन फीस नहीं है दोस्तों। उसके बाद आपने अपने मोबाइल फोन में पड़े हुए अच्छे अच्छे फोटोग्राफ्स, यानी कि जो आपको अच्छे लगते हो, बस उन्हीं फोटोग्राफ्स को इस मोबाइल ऐप के ऊपर अपलोड कर देना है। अपने फोटोग्राफ्स अपलोड करते हुए दोस्तों काफी बातों का ध्यान रखना बहुत आवश्यक होता है, ताकि आपके फोटोग्राफ्स जल्दी से बिक जाएं और ज्यादा से ज्यादा बिकें, क्योंकि आपका हर फोटोग्राफ जितनी जितनी बार बिकेगा हर बार आपको कम से कम एक हजार रुपए से लेके छह हजार रुपए की कमाई होगी। मैं इसी वीडियो में आपको बहुत ज्यादा डिटेल में और बहुत बारीकी से ये सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल फोन के फोटोग्राफ्स इस EyeEm photo selling mobile app के ऊपर डाउनलोड करेंगे। और इसके अलावा आपको कुछ ट्रिक्स भी बताऊंगा, अगर आप उन्हें फॉलो करेंगे तो आप ज्यादा से ज्यादा कमाई भी कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, हर फोटोग्राफ को अपलोड करने के साथ साथ आपको हर फोटोग्राफ के साथ में एक टाइटल, टैग्स, डिस्क्रिप्शन वगैरह और भी बहुत सारी जानकारियां डालनी होती हैं, तभी आपका वो फोटोग्राफ जल्दी बिकता है और ज्यादा कीमत पर बिकता है। और ये सब जानकारियां किस तरह से डालनी है ये मैं आपको इसी वीडियो में बहुत डिटेल में समझाऊंगा और सिखाऊंगा। तो अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे बिना स्किप किए तभी आप अच्छी तरह सीख पाएंगे और कोई गलतियां भी आपसे नहीं होंगी और तभी आप अच्छी खासी कमाई कर पाएंगे। और जो भी कमाई आप यहां से फॉरेन एक्सचेंज, यूरोस या यूएस डॉलर्स में करेंगे वो सुरक्षित तरीके से आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में पहुंच जाएगी। तो चलिए अब मैं आपको सिखाता हूं। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे लैपटॉप का स्क्रीन। सबसे पहले मैं आपको EyeEm की साइट खोल के दिखाऊंगा उसके बाद मैं आपको EyeEm की मोबाइल ऐप भी खोलकर दिखाऊंगा। सारा काम मोबाइल ऐप पर ही करेंगे, मेरे मोबाइल फ़ोन के ऊपर, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको इसकी वेबसाइट खोल के दिखा देता हूं। मैंने आपको EyeEm की वेबसाइट सबसे पहले इसलिए दिखाई है दोस्तों कि वेबसाइट जो है आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप पर चलेगी, ठीक है। अगर आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप से काम कर रहे हैं तो आप EyeEm की साइट खोल सकते हैं। मैंने इस EyeEm साइट का वेबसाइट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप क्लिक करेंगे तो ये इस तरह से आपके डेस्कटॉप या लैपटॉप पर खुल जाएगी। अभी मैं आपको EyeEm की मोबाइल ऐप पर भी लेकर चलूंगा। आज मैं आपको दोस्तों सारा काम अपने मोबाइल फोन पर ही दिखाऊंगा, आप चिंता मत कीजिए। सबसे पहले इस फोटो सेलिंग साइट EyeEm के बारे में मैं आपको थोड़ी सी और डिटेल्स दे देता हूं ताकि आपको कॉन्फिडेंस रहे। देखिए, इस साइट पर थोड़ा नीचे आएंगे तो दोस्तों आप यहां देख सकते हैं EyeEm photo selling site के ऊपर करीब करीब 25 मिलियन कंट्रीब्यूटर्स हैं जो 150 मुल्कों में अपने घरों में बैठकर सिर्फ अपने कैमरा या मोबाइल फ़ोन के फोटोग्राफ्स इस साइट या मोबाइल ऐप पर अपलोड कर देते हैं और यूएस डॉलर्स में कमाई कर लेते हैं। आप भी कैसे कर पाएंगे मैं अभी आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा आपके मोबाइल फ़ोन पर ही, आप चिंता मत कीजिए। इस साइट के ऊपर पहले से ही करीब 100 मिलियन यानी कि 10 करोड़ से ज़्यादा इमेजेस या फोटोग्राफ्स अलग-अलग लोगों ने या कंट्रीब्यूटर्स ने पहले से अपलोड कर रखे हैं। तो बहुत ही बड़ी साइट है और बहुत ही ज़्यादा रेपुटेड है दोस्तों। दुनिया भर की कंपनियां आकर अपनी ज़रूरत की इमेजेस या फोटोग्राफ्स यहाँ से परचेस करते हैं। मैं भी आपको दिखाऊंगा वो कितनी बड़ी-बड़ी कंपनियां दोस्तों। आ, सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि किस तरह के फोटोग्राफ्स यहाँ बिकते हैं। आप देखेंगे दोस्तों कि ये देखिए एक लाइफस्टाइल से रिलेटेड फोटोग्राफ है। ये कोई यूरोपियन महिला है, लेकिन अगर आपके पास कोई भारत के लाइफस्टाइल से रिलेटेड फोटोग्राफ्स आपके मोबाइल फोन या कैमरा में पहले से पड़े हुए हैं, आप यहाँ अपलोड कर सकते हैं। अब देखेंगे ये किसी ने अपने ऑफिस में अपनी फोटो खिंचवाई और वो इस साइट के ऊपर उसने डाल दी और यहाँ पर ये बिकने लग गई, ठीक है। और नीचे आएंगे तो ट्रैवल से रिलेटेड, देखिए ये पहाड़ हैं, ये किसी एक देश के हो सकते हैं। इसी तरह से भारत में बहुत सारे गांव हैं, फील्ड्स हैं, खेत हैं, खलियान हैं, जंगल हैं, सड़कें हैं, ठीक है, समुंदर के किनारे हैं, तो उनकी फोटोग्राफ्स भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में हैं, आप EyeEm साइट या मोबाइल ऐप पर डाल देते हैं और वो बिक जाती है तो यूएस डॉलर्स में कमाई होती है दोस्तों, ठीक है। यानी कि कोई सेटिंग करके पहले से स्क्रिप्ट लिखकर कोई फोटोग्राफ लेने की आवश्यकता नहीं है। अगर पहले से ही कुछ फोटोग्राफ्स आपके मोबाइल फ़ोन या कैमरा में पड़े हुए हैं तो यहाँ पर अपलोड कर देने हैं, ठीक है। और अगर पहले से नहीं है तो अब आप खींचना शुरू कर दीजिए अपने कैमरा से या मोबाइल फ़ोन से और इस साइट के ऊपर अपलोड करना शुरू कर दीजिए। कैसे करना है वो भी मैं आपको थोड़ी देर में अभी बताऊंगा और सिखाऊंगा, प्रैक्टिकली करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। अब मैं आपको ये दिखा देता हूं कि किस तरह की कंपनियां यहां पर आकर फोटोग्राफ्स खरीदती हैं, ठीक है। आप देखेंगे दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है We are humble to work with world leading brands, यानी पूरी दुनिया में जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो यहाँ से आकर फोटोग्राफ्स खरीदती हैं, उनमें मर्सिडीज भी है। ये देखिए मर्सिडीज का ये लोगो है। ये देखिए एक और कंपनी है सनहाइजर, ठीक है, निकॉन, निकॉन एक बहुत बड़ी कैमरा बनाने वाली कंपनी है दोस्तों, ठीक है। ये एसिक्स, ठीक है, स्पॉटिफाई एक बहुत बड़ी कंपनी है, ठीक है। तो यहाँ पर सैकड़ों हजारों कंपनियां आकर अपने मतलब के फोटोग्राफ्स खरीदती हैं दोस्तों। यहाँ आप देख सकते हैं ये ज्यादातर सेल्फीज हैं, अलग अलग देशों के लोगों ने अपनी सेल्फीज या किसी से फोटो खिंचवा कर यहाँ डाल दी हैं और ये बिकने लग गई हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं ये एक महिला है, ये कोई अफ्रीकन मूल की महिला लग रही हैं। इन्होंने अपने ऑफिस में या कहीं पर एक फोटोग्राफ खिंचवा लिया किसी से, या उनके मोबाइल या कैमरा में पहले से होगा, उन्होंने EyeEm साइट या मोबाइल ऐप पर अपलोड कर दिया। अब यहाँ देखें ये टॉप सेलिंग फोटोग्राफ्स में से एक है कि ये साइट के ऊपर दिखता है। जैसे ही कोई कंपनी किसी पर्टिकुलर कंट्री लेट से इंडिया में अपने लिए कोई विज्ञापन बनाना चाहती है तो वो उसमें भारत के चेहरे ही दिखाना चाहते हैं जो भारतीय लगते होंगे, ठीक है। तो वो EyeEm साइट के ऊपर आते हैं, यहाँ पर वो भारत से रिलेटेड चेहरे ढूंढते हैं, सेल्फीज ढूंढते हैं या बाजार के फोटोग्राफ्स ढूंढते हैं या पहाड़ों के या नेचर के फोटोग्राफ्स ढूंढते हैं और यहाँ से खरीद लेते हैं, ठीक है। EyeEm साइट आपके फोटोग्राफ्स उन्हें बेच देती है, 50% आपका, 50% EyeEm साइट का, ठीक है। मैं भी आपको सारी डिटेल्स दिखाऊंगा अभी दो मिनट में कि आपको एग्जैक्टली पेमेंट कितनी होती है एक एक फोटोग्राफ की, ठीक है। अब आप नीचे आएंगे तो यहाँ कुछ कंट्रीब्यूटर्स हैं जो इस EyeEm साइट के ऊपर अपने फोटोग्राफ्स डालकर कमाई कर रहे हैं। इनमें से एक ये भारतीय भी हैं, आप देख सकते हैं, ये किसी दूसरी कंट्री के हैं, ठीक है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि EyeEm photo selling site के ऊपर जो आप फोटोग्राफ्स डालते हैं वो बिकती कितने की है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए सबसे ऊपर जहां लिखा हुआ है फॉर बिजनेस, ठीक है, मैं यहां क्लिक करूंगा। देखिए जहां लिखा हुआ है प्राइसिंग एंड लाइसेंसेस, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए दोस्तों ये जो पेज है ये उन लोगों के लिए या उन कंपनीज के लिए बनाया गया है जो EyeEm साइट के ऊपर आकर अपने लिए फोटोग्राफ्स या इमेजेस खरीदते हैं, ठीक है। अब वो इमेजेस वो कितने पैसे देके खरीदते हैं ये यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर जो भी रेट लिखा हुआ है, ठीक है, ये पैसा कंपनियों को देना होता है EyeEm को एक एक फोटोग्राफ खरीदने के लिए। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है essentials, photos that meet your everyday needs, यानी कि सबसे कम तकरीबन 30 यूरोस की एक फोटो EyeEm के ऊपर बिकती है। अगर आपने अपना फोटोग्राफ यहाँ डाल दिया कोई भी मोबाइल या कैमरा में पड़ा हुआ और वो अगर बिक गया तो कम से कम 30 यूरोस का बिकेगा एक फोटोग्राफ, ठीक है। तो आपको उसका 50% मिलता है दोस्तों, यानी एक फोटोग्राफ अगर कम से कम ढाई हजार रुपए का बिकता है तो आपको करीब साढ़े बारह सौ रुपया मिल जाता है। अब देखिए यहाँ ब्लॉक में, पैक में भी बिकते हैं फोटोग्राफ। अगर इकट्ठे पांच फोटोग्राफ आपके बिक गए, ठीक है, तो कस्टमर को 130 यूरोस पे करने होंगे। देखिए दोस्तों 130 यूरोस का मतलब होता है करीब करीब 11,000 इंडियन रुपीस, ठीक है। यानी अगर आपका पांच फोटोग्राफ का पैक बिक गया तो आप साढ़े पांच हजार रुपया कमा पाएंगे, ठीक है। उसके बाद एक और पैकेज है 10 फोटोग्राफ का, ठीक है, जिसका रेट है करीब 230 यूरोस। ये कस्टमर के लिए, यानी कि जो आपके फोटोग्राफ कस्टमर या कंपनी खरीदेगी उन्हें ये रेट पे करना पड़ेगा। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आप कितना कमा पाएंगे, क्योंकि EyeEm साइट के ऊपर जो कंपनियां या कस्टमर आकर फोटोग्राफ्स या इमेजेस परचेज करते हैं तो वो इस पेज के ऊपर आते हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर वो कितना पैसा पे करते हैं इससे आपको अंदाजा लग जाता है कि एज ए कंट्रीब्यूटर यानी जो फोटोग्राफ डालने वाला व्यक्ति है वो कितना कमाता है, क्योंकि यहाँ पर जो भी रेट लिखा है EyeEm साइट की पॉलिसी के मुताबिक 50% उस व्यक्ति को मिलेगा जिसका फोटोग्राफ बिकता है। तो इसीलिए मैं आपको इस पेज पर लेकर आया हूं, ठीक है। उसके बाद कुछ प्रीमियम इनके फोटोज होते हैं, हाई क्वालिटी फोटोज, ठीक है। आप अपने नॉर्मल फोटोज ही जो मोबाइल या आपके कैमरा में है EyeEm साइट के ऊपर या EyeEm mobile app के ऊपर अपलोड कर देते हैं। ये EyeEm साइट की जो टीम है वो डिसाइड करती है कि ये नॉर्मल कैटेगरी का है या हाई कैटेगरी का है, ठीक है। वो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, सिर्फ इसी चीज़ पर डिपेंड नहीं करता है कि फोटो के पिक्सल्स कितने हैं या कितनी साफ है, ठीक है, कितनी इंटरेस्टिंग फोटो है, उसके बेसिस के ऊपर EyeEm की जो टीम होती है वो डिसाइड करती है। तो अगर आपके फोटोग्राफ्स इस कैटेगरी के अंदर सेलेक्ट हो गए तो एक एक फोटोग्राफ का 200 यूरोज मिलता है दोस्तों। 200 यूरोज का मतलब दोस्तों हो गया करीब करीब सत्रह अठारह हजार रुपया एक फोटोग्राफ का। आप ये देखकर हैरान मत होइएगा दोस्तों, हमारे लिए भारत में सत्रह अठारह हजार रुपया एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है, लेकिन यूरोप और अमेरिका जैसे अमीर मुल्कों में जो कंपनियां होती हैं उनके लिए बहुत छोटी सी अमाउंट है। इसीलिए भारत से लोग अमेरिका और यूरोप जाते हैं और छोटी मोटी नौकरियां भी अगर वहां कर लेते हैं तो लाखों रुपया महीने की इनकम या सैलरी उन्हें वहां मिलती है। तो कहने का मतलब दोस्तों मेरा ये है कि आप ये जो बड़ी बड़ी अमाउंट्स हैं कि एक एक फोटोग्राफ के ऊपर इतना पैसा मिलता है, ये देखकर हैरान मत होइएगा, क्योंकि ये यूरोप और अमेरिका के कंपनीज या कस्टमर्स के लिए इतना पैसा एक फोटोग्राफ के लिए देना नॉर्मल सी बात है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों एक और ऑप्शन भी यहाँ पर मिलता है। ये बेसिकली अगर कोई भी कस्टमर या कंपनी आकर रिक्वेस्ट डाल देती है, लेट से एक कंपनी है जो भारत में एक विज्ञापन बनाना चाहती है, भारत के लोगों को टारगेट करके, ठीक है, अपना कोई प्रोडक्ट या सर्विस लॉन्च करना चाहती है, ठीक है, तो वो EyeEm photo selling site के ऊपर आकर यहाँ पर एक कस्टम रिक्वेस्ट डाल देगा, यानी एक ऑर्डर डाल देगा कि मुझे इस तरह के फोटोग्राफ्स चाहिए। लेट से कोई कस्टमर है वो भारत में झारखंड में कोई प्रोडक्ट या सर्विस लॉन्च करना चाहता है, तो वो यहाँ आकर अपनी रिक्वेस्ट डाल देगा कि मुझे झारखंड के स्पेसिफिकली लोगों की फोटोग्राफ्स चाहिए, वहाँ के एरियाज, बाजार्स, मार्केट्स के फोटोग्राफ्स चाहिए, ठीक है। और आप यहाँ पर वो फोटोग्राफ्स अपने स्पेसिफिकली खींचकर मोबाइल से या अपने कैमरा से अपलोड कर देंगे और अगर उनको पसंद आ गए तो वो आपको उसका पेमेंट करेंगे। तो ये भी एक तरीका है कमाई का, लेकिन सबसे बढ़िया ये पहले दो हैं जहां पर आपके मोबाइल फोन या आपके कैमरा में पड़े हुए नए पुराने फोटोग्राफ्स को आप बेच पाते हैं। अब दोस्तों मैं आपको ये दिखाता हूँ कि EyeEm photo selling site के ऊपर किस तरह के फोटोग्राफ्स बिकते हैं, ठीक है। आपके दिमाग में ये आ ही रहा होगा, तो चलिए अब मैं आपको वो दिखाता हूं कि वो कहां दिखता है इस साइट के ऊपर। अब देखिए यहां पर हम वापस जाएंगे यहां से, और उसके बाद हम आएंगे इसी साइट के ऊपर सबसे नीचे, सबसे नीचे बॉटम पे आ जाएंगे। देखिए जहां लिखा हुआ है F A Q, F A Q का मतलब होता है फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, ठीक है। मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखिए जहां लिखा हुआ है बिल्डिंग योर प्रोफाइल, उसके नीचे आएंगे तो ये लिखा हुआ है what are the technical requirements for photos accepted to EyeEm market, यानी कि EyeEm photo selling site की जो मार्केट प्लेस है जहां पर फोटोग्राफ्स डलते हैं, आप फोटोग्राफ डालते हैं, कोई भी फोटोग्राफ डाल सकता है फ्री में रजिस्ट्रेशन करके, तो वो फोटोग्राफ डालने की मिनिमम रिक्वायरमेंट्स क्या है, यानी कि EyeEm photo selling site किस तरह के फोटोग्राफ्स एक्सेप्ट करती है जो आपके मोबाइल या कैमरा में पड़े हुए हैं, ठीक है। वो अब हम यहां से देखेंगे। मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए यहां वही चीज दोबारा लिखी हुई है, what are the technical requirements for photos accepted to EyeEm market, ठीक है। देखिए नीचे लिखा हुआ है वी ओनली एक्सेप्ट, यानी हम एक्सेप्ट करते हैं सिर्फ जेपीजी फॉर्मेट। जनरली जब आप कोई भी फोटोग्राफ अपने नए पुराने किसी भी कंपनी के मोबाइल फोन या कैमरा में खींचते हैं तो वो जेपीजी फॉर्मेट में ही होता है, ठीक है। तो ये आप देखकर हैरान मत होइएगा कि आपको ये पता नहीं है कि जेपीजी फॉर्मेट क्या होता है। आप जो भी लोग मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, मुझे मालूम है दस में से सिर्फ एक ही व्यक्ति को पता होगा कि जेपीजी फॉर्मेट क्या होता है। तो आप ये सोचकर परेशान मत होइएगा। मैं अपने वीडियोज में सारी बातें इतनी आसान कर देता हूं आप लोगों के लिए समझना कि कोई भी व्यक्ति जिसने पहले ये सब काम नहीं भी किए हैं वो समझ जाते हैं, ठीक है। मैं आपको इसकी फुल फॉर्म बताकर आपको कंफ्यूज नहीं करूंगा। बस आपके मोबाइल या कैमरा में जो भी फोटोग्राफ है वो जिस भी फॉर्मेट में है, इसका चांस है कि वो जेपीजी फॉर्मेट में ही होगा 99%, ठीक है दोस्तों। तो बस वही फोटोग्राफ डाल देना है। उसके नीचे आएंगे, लिखा हुआ है photos that are larger than four megapixel. देखिए अगर आपका फोन बहुत पुराना भी है, यानी पांच छह साल पुराना भी है, तो भी आपके मोबाइल फोन या कैमरा में जो भी फोटोग्राफ्स होंगी वो कम से कम फोर मेगापिक्सल की होंगी ही दोस्तों, ठीक है। तो आप बेधड़क अपने फोटोग्राफ्स को EyeEm mobile app के ऊपर या EyeEm site के ऊपर अपलोड कर सकते हैं और ये उम्मीद रख सकते हैं कि वो बिकेंगे। फोटोग्राफ्स इंटरेस्टिंग होने चाहिए, ठीक है, बस यही एक मेन रिक्वायरमेंट होती है। उसके नीचे लिखा हुआ है फोटोज विदाउट वाटरमार्क्स, यानी कि कहीं से आपने अगर वो फोटोज डाउनलोड कर लिए हैं, उनमें कोई वाटरमार्क्स हैं किसी भी कारण से, ठीक है, यानी उनको इस तरह से एडिट किया गया है कि फ्री एडिटिंग सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके अगर आपने किसी भी अपने फोटोग्राफ को एडिट किया है तो उसमें वाटरमार्क्स हो सकते हैं, ठीक है। तो किसी भी तरह का कोई वाटरमार्क वहां पर नहीं होना चाहिए। उसके बाद नीचे देखेंगे लिखा हुआ है फोटोज विदाउट फ्रेम्स। कहने का मतलब दोस्तों ये है सिंपल सी भाषा में कि आपने फोटोज को एडिट करके उनमें कोई चारों तरफ फ्रेम्स नहीं लगाने, ठीक है। आप एडिट कर सकते हैं, एडिट करने में इशू नहीं है, जरूर कर दीजिए, लेकिन उसमें चारों तरफ कोई फ्रेम नहीं लगाना है फोटोग्राफ के अंदर, ठीक है, वो नहीं होना चाहिए। मैं आपको दिखाता हूं, देखिए मेरे स्क्रीन पर ही आपको ये दिख रहा है, ये एक फोटोग्राफ है जो बिना फ्रेम के है, ये एक और फोटोग्राफ है जो फ्रेम के साथ है। तो ये जो फ्रेम हमने लगाया स्पेसिफिकली ये नहीं लगाना है, ठीक है, विदाउट फ्रेम ही हमने फोटोग्राफ यहां पर अपलोड करना है। उसके नीचे देखिए दोस्तों लिखा हुआ है फोटो That you own the copyright to. इसको देखकर सुनकर परेशान मत होइएगा। आपके मोबाइल फ़ोन में या कैमरा में अगर कोई भी फोटोग्राफ है तो आप ही उसके मालिक हैं, आप ही के पास उसकी कॉपीराइट है, तो इसके लिए आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। उसके नीचे आएंगे तो देखिए लिखा हुआ है maximum upload size is 45 MB, यानी कि जो फोटोग्राफ या इमेज आप अपलोड करेंगे EyeEm साइट या EyeEm mobile app के ऊपर बिकने के लिए, वो 45 MB से ज़्यादा बड़े साइज की नहीं होने चाहिए। देखिए बहुत कम चांस है कि इससे बड़ी किसी भी मोबाइल फ़ोन में या कैमरा में होगी, ठीक है, तो इसकी भी आप फिक्र मत कीजिए, ओके। अच्छा दोस्तों, अब मैं आपको एक बहुत ज़रूरी चीज़ बताता हूं। आप बेसिकली मेरे वीडियोस इसलिए देखते हैं कि हालांकि वो बहुत लंबे होते हैं, लेकिन आप इसलिए पूरा देखते हैं कि मैं कोई भी पॉइंट मिस नहीं करता हूं, क्योंकि मैं ये कोशिश करता हूं कि जब आप मेरे वीडियोस देख रहे हैं तो आप कमाई करने आए हैं, अपना समय लगा रहे हैं, ठीक है। तो एक ज़रूरी चीज़ मैं आप आपको बताता हूँ। सपोज आपने अपना कोई भी फोटोग्राफ या काफ़ी सारे फोटोग्राफ्स EyeEm साइट के ऊपर या EyeEm mobile app के ऊपर अपलोड किए, किसी कारण से वो रिजेक्ट हो गए, ठीक है, तो आप थोड़े निराश हो जाएंगे, ठीक है। तो वो रिजेक्ट ना हो, ठीक है, तो वो मैं आपको कुछ ट्रिक्स बताता हूं जो EyeEm ऐप ने खुद अपनी तरफ से ही बता रखी हैं। अब देखिए वो यहां लिखे हुए हैं, जहां लिखा हुआ है why were my photos rejected, यानी कि अगर आपके फोटोज रिजेक्ट करती है साइट तो उसके क्या-क्या कारण होते हैं। अगर आपको ये पता हो तो आप डेफिनेटली इसी तरह से फोटोग्राफ या इसी तरह के फोटोग्राफ्स इस साइट के ऊपर अपलोड करेंगे जो रिजेक्ट होंगे ही नहीं, वो बिकेंगे ही, ठीक है। अब मैं आपको वो खोल के दिखा देता हूं। देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ है why were my photos rejected, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारे रीजंस हैं जिसकी वजह से आपके फोटोग्राफ्स रिजेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला मैं आपको दिखाता हूं, photos rejection on market can happen for a number of reasons, ठीक है। रिपीटेटिव कंटेंट, ठीक है, जैसे कि एक ही तरह के आपने बहुत सारे फोटोग्राफ्स लगा दिए। लेट्स से आपने एक ही लोकेशन पर एक ही तरह के शर्ट में या एक ही तरह की ड्रेस में एक ही जैसी पाँच, छः या दस सेल्फीज खींच ली और सब की सब आपने यहाँ पर अपलोड कर दी, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है क्योंकि वो एक तरह की हो गई, सिमिलर हो गई, उसको कहेंगे रेपिटेटिव कंटेंट। तो आपने उसमें से एक जो आपको सबसे अच्छी या सुंदर लगती है चूज करके एक ही अपलोड करनी है। तो कहने का मतलब यह है कि बहुत सारी एक ही तरह की फोटोग्राफ्स या एक ही तरह के सब्जेक्ट या टॉपिक वाली फोटोग्राफ अपलोड नहीं करनी है, ठीक है। उसके बाद नीचे आते हैं out of focus, images which are not clearly defined can also be rejected. यानी देखिए ये एक फोटोग्राफ है जिसका कोई सिर पैर ही नहीं दिख रहा है, कोई फोकस ही नहीं है, ठीक है। तो इस तरह की फोटोग्राफ आपने अपलोड नहीं करनी है। लेट्स से अगर कहीं पर आपने कोई फोटो यहां पर डाली जो ब्लर्ड है, ठीक है, ब्लर्ड का मतलब हो गया ये देखिए आपको एक ब्लर फोटो दिख रही है, ठीक है, ये नहीं होनी चाहिए, साफ फोटो होनी चाहिए। साफ फोटो ये है देखिए, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि आप जो भी photo EyeEm photo selling site या EyeEm mobile app के ऊपर अपलोड करेंगे वो ब्लर या आउट ऑफ फोकस ना हो, ठीक है। उसमें देखिए तीसरा कारण एक और हो सकता है फोटो रिजेक्ट होने का कि या तो वो बहुत डार्क हो या बहुत लाइट हो, यानी कि उसमें या तो दिख ही नहीं रहा है कि टॉपिक या सब्जेक्ट वो है क्या, या बहुत ज्यादा लाइटिंग वहां पर है, वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखेंगे टू नॉइजी। कहने का मतलब ये है कि नॉइजी का मतलब ये नहीं कि उसमें आवाज आएगी, फोटोग्राफ में आवाज नहीं आती है। फोटोग्राफ में नॉइजी शब्द का मतलब ये होता है कि फोटोग्राफ जो है वो क्लियर नहीं है, उसके अंदर जगह जगह दाने पड़े हुए हैं, ग्रेन्स हैं, ठीक है। तो वो फोटोग्राफ साफ सुथरी क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। अब आप देखेंगे दोस्तों कि ये एक फोटोग्राफ है, ये विद ग्रेन्स है, यानी कि इसके अंदर नॉइस है, ठीक है। और ये वो फोटोग्राफ है जो विदाउट ग्रेन्स है या विदाउट नॉइस है। तो ये फर्क है देखिए दोनों में। अब आप समझ गए कि आपको कैसी फोटोग्राफ EyeEm website या EyeEm mobile app के ऊपर अपलोड करके पैसे कमाने हैं। उसके बाद नीचे आएंगे दोस्तों लो रेजोल्यूशन। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि कम से कम 4 मेगापिक्सल का रेजोल्यूशन होना चाहिए। कोशिश आप ये कीजिए कि जब भी आप फोटोग्राफ अपलोड करें आप ये चेक कर सकते हैं कि उसका रेजोल्यूशन कितना है। अगर 4 मेगापिक्सल बाई चांस नहीं है तो अपलोड मत कीजिए। वैसे अगर आपने पिछले कुछ सालों में ही अपने फोटोग्राफ्स क्लिक किए हैं, चाहे वो फ्रंट कैमरा है या बैक कैमरा है आपके मोबाइल फोन का, तो वो 4 मेगापिक्सल होगा ही। अगर कोई फोटोग्राफ बहुत ज़्यादा पुराना है, बहुत साल पहले खींचा गया है, तो उस जमाने के मोबाइल फोन्स में हो सकता है कि जो फ्रंट कैमरा है वो 4 मेगापिक्सल का ना रहता हो, तो वो आप अपलोड मत कीजिएगा। लेकिन मुझे लगता है कि 90% केसेस में आपके मोबाइल फोन में या कैमरा में जो भी फोटोग्राफ्स हैं वो 4 मेगापिक्सल से ज़्यादा के ही होंगे, ठीक है। तो 4 मेगापिक्सल से कम का फोटोग्राफ अगर आप अपलोड कर देते हैं तो वो रिजेक्ट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। क्योंकि देखिए जो भी कंपनियां या व्यक्ति आकर EyeEm photo selling site से आपकी इमेज खरीदते हैं या खरीदना चाहेंगे, उनको वो इमेज कहीं इस्तेमाल करनी है, किसी एडवर्टाइजिंग कैंपेन में, किसी वीडियो में या किसी मैगजीन में, ठीक है। जो भारत को टारगेट करके वो कंपनियां विज्ञापन वगैरह बनाती होंगी या कोई डॉक्यूमेंट्री, वहां वो इमेज इस्तेमाल होगी, ठीक है। तो अगर वो 4 मेगापिक्सल से कम है तो वो उनका पर्पस सॉल्व नहीं होता है। ओके दोस्तों, उसके बाद देखिए नीचे लिखा हुआ है वाटर मार्क्स, यानी कि अगर किसी फोटो में वाटर मार्क है, ठीक है, तो वो एक्सेप्ट नहीं होता है। अब देखिए दोस्तों, इस साइट ने ही एक एग्जांपल दिया है। देखिए ये बहुत सुंदर फोटोग्राफ है, लेकिन यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है क्रिस्टी ली, यानी कि ये जो फोटोग्राफ है इसके अंदर एक वाटर मार्क है। अब हो सकता है कि ये जो फोटोग्राफ है इस व्यक्ति का है, चाहे इस व्यक्ति का ना भी हो, या हो सकता है यही व्यक्ति ये फोटोग्राफ बेचना चाह रहा हो, लेकिन उसको भी अलाउड नहीं है कि अपना नाम लिख सके, यानी किसी भी तरह का कोई वाटर मार्क कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब वो कैसी फोटोग्राफ होनी चाहिए, देखिए इसी का एक एग्जाम्पल नीचे है। देखिए यहाँ पर लिखा नहीं है, यहाँ पर तो लिखा है क्रिस्टी ली, लेकिन यहाँ नहीं लिखा है कुछ भी। तो ये इसको कहते हैं वाटरमार्क। ये फोटोग्राफ में आपके नहीं होना चाहिए, आपने ध्यान रखना है, नहीं तो आप फोटोग्राफ अपलोड कर देंगे और कल आपकी फोटो रिजेक्ट हो जाएगी, आपकी कमाई नहीं होगी, ठीक है। उसके नीचे देखेंगे ओवरली एडिटेड। देखिए अगर आपने फोटोग्राफ को एडिट करके डालना है या डालना चाहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जरूर डालिए, लेकिन ये कुछ ज्यादा एडिट हो गया। आप देखेंगे इसके अंदर कुछ फोटोग्राफ ज़्यादा एडिट हो गया, जिसको हम कहते हैं ओवर एडिटिंग, ठीक है, तो ये बायर खरीदते नहीं है, ठीक है, तो इसलिए EyeEm साइट उन्हें रिजेक्ट कर देती है, ठीक है। और थोड़ा सा नीचे आएंगे, अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है फोटो कॉलेजेस। फोटो कॉलेजेस का मतलब ये होता है दोस्तों कि ये एक फोटोग्राफ है, ठीक है। अब किसी व्यक्ति ने चार पांच फोटोग्राफ्स को यहाँ पर जोड़कर एक फोटोग्राफ बना दिया है, इसको कहते हैं फोटो कॉलेजेस। ये एक्सेप्ट नहीं होते हैं। ये व्यक्ति अगर ये चारों फोटो अलग अलग डालता तो EyeEm इसको बेचती भी और उसको कमीशन भी मिलता अपना पचास परसेंट, लेकिन उस व्यक्ति ने चार पांच या दो भी फोटोग्राफ्स को अगर जोड़कर एक फोटोग्राफ बना दिया, ये सोचकर कि शायद ये जल्दी बिकेगा या ज्यादा बिकेगा, ये बिकता नहीं है, ये रिजेक्ट हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो ऐसा भी आपने नहीं डालना है। तो अगर आप ये आठ नौ दस चीजों का ध्यान रखेंगे तो आपके फोटोग्राफ्स EyeEm website या मोबाइल ऐप के ऊपर रिजेक्ट नहीं होंगे और आप उम्मीद रख सकते हैं कि वो बिकेंगे, आप यूएस डॉलर्स में कमाई करेंगे। अब दोस्तों मैं आपको ये दिखाता हूं कि EyeEm साइट आपके बहुत सारे फोटोग्राफ्स का रेट कैसे डिसाइड करती है, ठीक है। अलग अलग फोटोग्राफ्स की कैटेगरी बनाकर ये साइट अलग अलग रेट डिसाइड करती है। वो ब्रॉडली कैसे किया जाता है, इनकी क्या पॉलिसी है EyeEm साइट की, ठीक है, वो मैं आपको दिखाता हूं। देखिए जहां लिखा हुआ है हाउ आर फोटोज प्राइस्ड, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है हाउ आर फोटोज प्राइस्ड, ठीक है, यानी कि आपके जो फोटोग्राफ्स हैं उनके रेट्स कैसे डिसाइड करती है ये साइट, ठीक है। What is a photo licence. देखिए EyeEm साइट का एक पॉलिसी है कि जो आपका फोटोग्राफ होता है वो अगर कोई भी कस्टमर खरीदता है तो उसको एक तरह से लाइसेंस खरीदना होता है, यानी आपके फोटोग्राफ का लाइसेंस होता है। या तो वो उसको एक बार इस्तेमाल कर सकता है, यानी अगर उसने आपके किसी एक फोटोग्राफ को खरीद लिया तो या तो वो उस फोटोग्राफ का एक बार इस्तेमाल करेगा तो वो एक तरह की पेमेंट करेगा। उसके पास ये भी ऑप्शन होता है कि वो आपके फोटोग्राफ को दो तीन चार पाँच दस पचास बार इस्तेमाल कर सके तो वो रेट अलग लगता है, लेकिन वो उसको लाइसेंस एक खरीदना होता है, ठीक है। चाहे वो एक बार इस्तेमाल करे आपके फोटोग्राफ को, चाहे पांच बार या पचास बार, हर बार उसको कुछ ना कुछ payment EyeEm photo selling site को देनी होती है और उसका पचास परसेंट आपको मिलता ही है, यहाँ साफ लिखा है, ठीक है। तो EyeEm साइट की जो मार्केटिंग टीम है वो आपके फोटोग्राफ्स को ज्यादा से ज्यादा कीमत के ऊपर कस्टमर्स को या कंपनीज को बेचने की कोशिश करती है, क्योंकि EyeEm को भी तो पचास परसेंट कमीशन मिल रहा है, ठीक है। तो वो ज्यादा से ज्यादा कीमत पर ज्यादा से ज्यादा अच्छे तरीके से उसको बेचते हैं, ठीक है। जो भी इंटरनेशनल मार्केटिंग प्रैक्टिसेस हैं उनका इस्तेमाल करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू या प्रॉफिट कमाने की कोशिश करते हैं। और आपके लिए तो अच्छा ही है, क्योंकि आपके जितने ज़्यादा फोटोग्राफ जितनी बार बिकेंगे, चाहे वो एक कस्टमर खरीदे या अलग-अलग कस्टमर खरीदे, आपको कमीशन मिलेगा। तो दो तरह के लाइसेंस होते हैं, एक स्टैंडर्ड लाइसेंस, एक एक्सटेंडेड लाइसेंस, ठीक है। एक होता है एसेंशियल, एक प्रीमियम, यानी कि एक कैटेगरी है जहां पे रेट कम होते हैं, यानी करीब करीब तीस यूरोस, यानी करीब ढाई हजार रुपया एक फोटोग्राफ का। प्रीमियम कैटेगरी के अंदर एक फोटोग्राफ तकरीबन सत्रह अठारह हजार का बिकता है दोस्तों। तो ये दो कैटेगरीज हैं और ये दो लाइसेंस हैं, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको EyeEm की मोबाइल ऐप के ऊपर लेकर चलूंगा और प्रैक्टिकली आपको ये दिखाऊंगा कि कैसे आप भी अपने मोबाइल फोन या कैमरा में पड़े हुए फोटोग्राफ्स को EyeEm photo selling site के ऊपर या मोबाइल ऐप के ऊपर अपलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले EyeEm की वेबसाइट के ऊपर इसलिए लेकर आया हूं कि जो भी जानकारियां अभी मैंने आपको दिखाई हैं वो EyeEm की वेबसाइट के ऊपर ही दिखती हैं, पर मैं अब आगे की सारी जानकारी आपको EyeEm की मोबाइल ऐप पर अपने मोबाइल फोन पर ले जाकर ही दिखाऊंगा। ठीक है, तो चलिए मेरे मोबाइल फोन पर चलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे मोबाइल फोन का स्क्रीन, आप देख सकते हैं EyeEm की मोबाइल ऐप है। ठीक है, मैंने EyeEm mobile app का एक डाउनलोड लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप जैसे क्लिक करेंगे इस तरह से ये साइट आपके मोबाइल फोन पर खुल जाएगी। ठीक है, 100% फ्री में रजिस्ट्रेशन होता है, कहीं कोई आपकी इन्वेस्टमेंट नहीं होती है। मैं आपको ये इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ। अब मैं इसको ओपन कर लूंगा। अब देखिए दोस्तों, सबसे अच्छा तरीका है EyeEm के ऊपर 100% फ्री में रजिस्टर करने का कि जो बीच वाला ऑप्शन है कंटिन्यू विद गूगल, ये कर दीजिए। अदरवाइज आप फेसबुक या अपनी ईमेल डालकर भी रजिस्टर कर सकते हैं। अच्छा रहेगा कि आप कंटिन्यू विद गूगल करके रजिस्टर करें। मैं अब कंटिन्यू विद गूगल पर क्लिक कर दूंगा। यहां से मैं कोई भी एक ईमेल आईडी अपना चूज कर लूंगा। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ sell your photos to leading brands and agencies, ठीक है, और उसके नीचे आएंगे तो लिखा हुआ है make 50% ऑफ एवरी सेल, ठीक है, stay in control, get exposure, यानी कि आप पैसा भी कमाएंगे और आपको पब्लिसिटी भी मिलती है सारी दुनिया में। ओके, उसके नीचे आएंगे, देखिए यहाँ लिखा हुआ है साइन अप फॉर मार्केट, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ है मार्केट साइन अप, ठीक है, तो देखिए अब हम EyeEm की मोबाइल ऐप की जो मार्केट प्लेस है, ठीक है, वहां पर अपने फोटोग्राफ्स बेचने के लिए यहाँ साइन अप करेंगे। ठीक है, मैंने आपको पहले लैपटॉप पर इसलिए दिखाया था क्योंकि जो डिटेल्स EyeEm की वेबसाइट के अंदर हैं वो EyeEm की मोबाइल ऐप में नहीं है। ठीक है, तो इसलिए डिटेल्स दिखाने के लिए मैं पहले आपको EyeEm की वेबसाइट के ऊपर ले गया था, लेकिन आपने सारा काम सिर्फ और सिर्फ अपने मोबाइल फोन पर ही करना है, EyeEm की मोबाइल ऐप से ही करना है। ठीक है दोस्तों, तो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आपको EyeEm की मोबाइल ऐप पर ही करना है, बेटर रहेगा। ठीक है, अब मैं यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम लिख दूंगा, लास्ट नेम लिख दूंगा। यहाँ पर आपने अपना एड्रेस डाल देना है दोस्तों, जो भी आपका एग्जैक्ट एड्रेस है, आप जहां पर रहते हैं, अगर वो परमानेंट है तो परमानेंट एड्रेस डालिए, अदरवाइज जहां पर भी आपका परमानेंट एड्रेस है वही डालिए। ठीक है, अपना जिप कोड डाल दीजिएगा, यानी जो आपका एरिया का पिन कोड होगा वो आप डाल दीजिएगा। अपना शहर सेलेक्ट कर लीजिएगा या आप अपना जिला या जो भी है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। कंट्री इंडिया सेलेक्ट कर लीजिएगा। आप सबसे ऊपर यहाँ टाइप कर देंगे इंडिया तो ये आ जाएगा। जो स्टेट है ये ऑप्शनल है, लेकिन आप सेलेक्ट कर लें तो अच्छा है। मैं दिल्ली में हूँ तो मैंने ये सेलेक्ट कर ली। आप जिस भी स्टेट में हो भारत की आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। I am 18 years of age और ओल्डर, ठीक है, ये सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आपकी उम्र 18 से कम है तो आप अपने परिवार के किसी और सदस्य के नाम से ये रजिस्ट्रेशन EyeEm के ऊपर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसको ऑन कर दूंगा। देखिए मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा तो ये ऑन हो गया। अब मैं साइन अप पर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए दोस्तों, ये EyeEm photo selling mobile app का होम पेज है। सबसे ऊपर देखेंगे तो एक नोटिफिकेशन का यहाँ पे बटन है, वहां पे दो नोटिफिकेशन आई हुई है, मैं आपको खोल के दिखा देता हूं। अब देखिए सबसे पहले लिखा हुआ प्लीज वेरीफाई your email.
ठीक है, और उसके नीचे लिखा हुआ upload your first photo, start getting noticed and start earning. इतना ही आसान है दोस्तों। तो सबसे पहले हम अपनी ईमेल आईडी को वेरीफाई कर लेंगे, ये जरूरी है दोस्तों, क्योंकि हम यहाँ से कमाई करने आए हैं तो कोई ना कोई अपना वेरिफिकेशन तो हमें करना ही होगा, ठीक है, क्योंकि हमें पैसा भी तो यहाँ से कमाना है और वो पैसा हमारे भारत का जो सेविंग बैंक अकाउंट है वहां पहुंचना भी है। मैं अभी आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा कि इस EyeEm photo selling mobile app पर जो भी आप कमाई करेंगे अपने फोटोग्राफ्स बेचकर, वो पैसा आखिर आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में पहुंचेगा कैसे, वो मैं अभी आपको चेक करके दिखाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले हम वेरीफाई करेंगे। अब मैं अपना ईमेल आईडी चेक कर लेता हूं और वहां से मैं वेरीफाई कर लूंगा। अब देखिए दोस्तों, ये वो ईमेल है जो EyeEm की तरफ से मेरे ईमेल आईडी पर भेजा गया वेरीफाई करने के लिए। देखिए यहाँ लिखा हुआ है एक्टिवेट योर अकाउंट, यहाँ पर मैं क्लिक कर दूंगा। अब देखिए मैं यहाँ से क्रोम चूज कर लूंगा। तो आप देखेंगे दोस्तों ये मोबाइल ऐप मुझे वेरीफाई करके दोबारा से EyeEm की मोबाइल ऐप के ऊपर ले आई है। अब मुझे वापस नहीं जाना है, अब मैं यहाँ से ही आगे अपना कंटिन्यू वर्क करूंगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये एक हमारा प्रोफाइल का पेज खुला है। हमें छोटी सी अपनी एक प्रोफाइल बना लेनी है, ठीक है। अब देखेंगे ये जो एक विंडो है, इसमें लेफ्ट हैंड पे एक पेन का बटन है, ठीक है। मैं यहाँ क्लिक करूंगा, इससे हम इसको एडिट करेंगे। देखिए हमने जो अपनी प्रोफाइल है उसका नाम रख लेना है कोई। मैंने इसका नाम रख दिया नेचर ब्यूटी। आप चाहे तो कोई और नाम रख सकते हैं, आपकी इच्छा है। प्रोफाइल का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, अगर आप अपनी प्रोफाइल एक पर्टिकुलर कैटेगरी की बनाना चाहते हैं तो आप उसका कोई नाम रख सकते हैं स्पेसिफिकली। लेट्स से अगर आप सिर्फ अपने या अपने यारों दोस्तों के या परिवार के सदस्यों के फोटोग्राफ डालना चाहते हैं तो आप एक कैटेगरी बना लीजिए। अगर आप किसी ऐसी जगह रहते हैं या आपके कैमरा में या आपके मोबाइल फोन में नेचर के कुछ फोटोग्राफ्स हैं, यानी कि पहाड़ों के, पेड़ों के, जंगलों के, ठीक है, या समुद्र के किनारों के या किसी भी तरह के नेचर के, प्रकृति के फोटोग्राफ्स हैं, तो ये अब आपने डिसाइड करना है कि आप कितने क्रिएटिव हो सकते हैं। अदरवाइज नाम कुछ भी रख लीजिए, लेकिन अगर आप स्पेसिफिक हो जाएंगे तो आपके कमाई के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ नीचे यूजर नेम है, ये मोबाइल ऐप खुद ही सजेस्ट कर देती है। इस मोबाइल ऐप ने मेरा एक यूजर नेम सजेस्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद ये जहां लिखा है अबाउट यू, यहाँ मुझे अपने बारे में या आपको अपने बारे में कुछ लिखना है, ठीक है। ये प्रोफाइल का एक हिस्सा है, 150 कैरेक्टर तक का कुछ भी आप लिख दें, अच्छा सा मैं भी लिख देता हूं। कोशिश ये कीजिएगा कि जो मैं यहाँ लिख रहा हूं उसको कॉपी मत कीजिएगा जब आप लिखें। तो दोस्तों ये मैंने अपनी एक छोटी सी प्रोफाइल बना ली, ठीक है। और उसके बाद जहां सबसे ऊपर राइट हैंड में सेव का बटन है, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ आ गया नेचर ब्यूटी, ठीक है, जीरो फोटो जीरो मार्केट, क्योंकि अभी मैंने प्रोसेस स्टार्ट नहीं किया है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों नीचे लिखा हुआ है your first EyeEm photo. अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है start getting noticed, tap the camera icon to take और अपलोड योर फर्स्ट फोटो। यानी कि दोस्तों आप इस मोबाइल ऐप के ऊपर अपनी पुरानी मोबाइल फ़ोन की या कैमरा की फ़ोटोज़ तो अपलोड कर ही सकते हैं, और चाहें तो इस मोबाइल ऐप के कैमरा फंक्शन को इस्तेमाल कर कर नई फोटोग्राफ उसी वक्त खींचकर भी अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। यानी कहने का मतलब यह कि ये जरूरी नहीं कि पुरानी फोटोग्राफ्स ही आपने डालनी है। आप इस मोबाइल ऐप को अपने मोबाइल फोन में डाउनलोड करके रखिए। अगर आपको कोई अच्छा सब्जेक्ट या टॉपिक या कोई कैटेगरी कहीं पे दिखे फोटोग्राफ की, आपको लगे कि ये फोटोग्राफ लिया जा सकता है, चाहे आपने सेल्फी ही लेनी हो, तो आप तुरंत यहाँ आइए, ये जो कैमरा आइकन है यहाँ क्लिक कर दीजिए। देखिए मैं क्लिक कर देता हूँ और मैं अभी फिलहाल इसको अलाउ कर दूंगा, ठीक है। तो इसने मेरे फोन की जो गैलरी है वो खोल दी है। अब मैं वहां से कुछ फोटोग्राफ सेलेक्ट करके इस मोबाइल ऐप के ऊपर अपलोड कर दूंगा। तो अब मैं यहाँ गैलरी पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ से मैंने ये एक फोटोग्राफ सेलेक्ट कर लिया और जहां ऊपर सेलेक्ट का बटन है यहाँ पर क्लिक कर दिया। अब देखिए दोस्तों, EyeEm की मोबाइल ऐप हमें अपने फोटोग्राफ्स को एडिट करने की भी फैसिलिटी अपनी ही इस मोबाइल ऐप के अंदर देती है। मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप इस एडिटिंग के ऑप्शन को अवॉइड करें, यानी कि ज़्यादा कोशिश ना करें। आपकी जो ओरिजिनल फोटोग्राफ है जैसी भी है, आप इस EyeEm photo selling mobile app के ऊपर बस अपलोड ही कर दें। लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा देता हूं कि यहां पर फोटो एडिटिंग के जो ऑप्शंस हैं वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। मैं आपको करके दिखा देता हूं। देखिए अभी ये ओरिजिनल है मेरी फोटो, ठीक है। मैं अगर इसको थोड़ा सा चेंज करना चाहूं तो देखिए नीचे आप देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस हैं। ये देखिए नीचे जो एक बार चल रही है, इससे मैं इस फोटोग्राफ को थोड़ा बहुत एडिट कर सकता हूं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं, मैं आपको खोल के दिखा देता हूं। जहां देखिए लिखा हुआ है F1, मैं यहाँ क्लिक करता हूं तो देखिएगा ये मेरा जो फोटोग्राफ है थोड़ा चेंज हुआ है। अब देखिए बहुत ज्यादा ब्राइट हो चुका है। तो अगर आप बहुत ज्यादा ब्राइट या बहुत ज्यादा dark photograph EyeEm photo selling mobile app के ऊपर अपलोड कर देंगे तो रिजेक्ट हो जाएगी दोस्तों। अगर ये फोटोग्राफ मेरा काफी डार्क होता तो मैं इसको लाइट कर सकता था इस ऐप के फोटो एडिटिंग सॉफ्टवेयर के जरिए जो यहाँ पर नीचे आपको दिख रहा है। लेकिन अगर मेरी फोटो ठीक ठाक है तो उसे करने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ करते कैसे। देखिए जो F1 लिखा हुआ है, मैं इस पर एक बार क्लिक कर दूंगा तो देखिए ये ऊपर एक बार खुल गई, ठीक है। अभी इस मोबाइल ऐप ने मेरे फोटोग्राफ पर जो ब्राइटनेस है वो मैक्सिमम कर रखी है टेन। मैं अगर इस चाहूँ तो इसको घटा सकता हूँ यहाँ से। देखिए अब मैं इसको यहाँ से देखिए तीन पर ले आया, ये कम हो गई। मैं चाहूँ तो दो पर ला सकता हूँ, मैं चाहूँ तो एक पर भी ला सकता हूँ, ठीक है। और अगर मैं चाहूँ तो इसको दोबारा से बढ़ाकर नौ कर सकता हूँ। यानी अगर आपका फोटोग्राफ बहुत इंटरेस्टिंग है, कोई आपने खींचा हुआ कोई पुराना पड़ा हुआ है आपके मोबाइल फोन में या कैमरा में, लेकिन वो थोड़ा डार्क सा है, ठीक है, तो आप इस EyeEm mobile app के ऊपर अपलोड कर दीजिए और इसका जो फोटो एडिटिंग का ये टूल है इससे उसको थोड़ा सा ब्राइट बना दीजिए। अदरवाइज अगर फोटोग्राफ नॉर्मल है तो आप छेड़िए मत, ठीक है। तो अभी फिलहाल मैंने इसको वापस वन पे कर दिया और राइट हैंड में जहां ये टिक का निशान है मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा तो ये एक्सेप्ट हो गया, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा। अब देखिए दोस्तों ये मेरी फोटोग्राफ इस EyeEm mobile app के ऊपर अपलोड हो रही है, ठीक है। देखिए अपलोड हो गई, ठीक है। अब देखिए उसके नीचे लिखा है ऐड अ कैप्शन। देखिए ये कोई नॉर्मल फोटो अपलोड करने वाली ऐप नहीं है दोस्तों। इस EyeEm mobile app पर हमने फोटोज अपलोड करके पैसे कमाने और वो भी बहुत सारे, ठीक है। तो हमें अपने हर फोटोग्राफ का एक कैप्शन भी देना होता है, यानी उस हर फोटोग्राफ की डिटेल्स हमें यहाँ पर डालनी पड़ेंगी जब भी हम फोटोग्राफ डालेंगे। अगर आपने 50 फोटोग्राफ डालने हैं तो आपको हर फोटोग्राफ की इस तरह की डिटेल्स डालनी है। मैं आपको दिखा देता हूं। सबसे ऊपर हमने इसका एक कैप्शन डाल देना है। अब मैं इसका कैप्शन डाल देता हूं, middle aged Indian in office, ठीक है। अब लेट से आपकी एक इमेज है जो आपने बाजार में या किसी मार्केट में खींची है, तो आप उसका कैप्शन क्या डालेंगे, an Indian boy girl in Indian market या इंडियन बाजार, ताकि अगर कोई भी कस्टमर पूरी दुनिया में, चाहे भारत में भी हो, कोई ऐसा फोटोग्राफ ढूंढ रहा है जिसमें कोई भारतीय महिला या भारतीय युवती या युवक उसको दिखे और वो भारत के ही किसी बाजार में खड़े हों, ठीक है, तो आपका फोटोग्राफ उस व्यक्ति को दिख जाएगा सर्च में EyeEm mobile app के ऊपर, ठीक है, और वो आपके फोटोग्राफ को खरीद लेगा। तो ये जो कैप्शन है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपके फोटोग्राफ को बिकवाने में आपकी मदद करता है। उसके बाद देखिए दोस्तों, नेक्स्ट है एड लोकेशन। देखिए दोस्तों, ये एड लोकेशन का जो सेक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है। लेट्स से कोई कंपनी है दुनिया में कहीं पर भी है, वो एक ऐसा फोटोग्राफ खरीदना चाहती है जिसमें एक व्यक्ति इंडिया गेट के सामने खड़ा हुआ है, इंडिया गेट दिल्ली में है, ठीक है। तो अगर मैं लोकेशन डाल दूंगा, फाइन, तो और अगर मेरी फोटोग्राफ वहां पर है उस वक्त तो वो खरीदी जाएगी। लेट्स से आपकी कोई फोटोग्राफ है, आपने किसी ऐसी बहुत वेल नोन लोकेशन पर खींची हुई है, चाहे वो मोबाइल से खींची है, चाहे वो कैमरा से खींची है, या किसी की भी फोटोग्राफ है जो आपके पास है, तो आप अगर वो डालते हैं तो साथ में लोकेशन जरूर डाल दें, आपके फोटोग्राफ के बिकने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब मैं यहाँ एक लोकेशन डाल देता हूं। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है अलाउ ऑल द टाइम, इसको क्लिक कर देंगे। अब देखिए दिल्ली आ गया, ठीक है। इस ऐप ने मेरे मोबाइल फोन की लोकेशन से ये चेक कर लिया कि मैं दिल्ली में हूं, तो ये देखिए दिल्ली आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आप चाहें तो ये लोकेशन बदल भी सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कि फोटो आपने कहीं खींची हो कुछ महीने पहले या हफ्ते पहले या कुछ दिन पहले, अब आप किसी और लोकेशन पर हो, तो ये ऐप तो आपकी प्रेजेंट लोकेशन ही चेक करेगा ना, तो आप मैनुअली भी ये लोकेशन डाल सकते हैं, आपने वो फोटोग्राफ जिस लोकेशन पर खींची थी। सेल ऑन मार्केट, जी हाँ बिल्कुल, सेल ऑन मार्केट का मतलब देखिए यहाँ ये है कि ये जो EyeEm photo selling mobile app है, इसकी जो मार्केट प्लेस है उसके ऊपर हमें ये फोटोग्राफ बेचनी है, हाँ जी बेचनी है, ये ऑटोमेटिकली ऑन ही होता है यहाँ पर ग्रीन। उसके नीचे देखिए दोस्तों लिखा हुआ है शेयर, यानी कि अगर आप चाहें तो अपने इस फोटोग्राफ को ट्विटर पर शेयर कर सकते हैं, इसका कोई खास कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब उसके बाद सबसे ऊपर जहां बटन है नेक्स्ट, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। Photo ownership, by adding photos to EyeEm market you confirm that you own the rights to the photos, yes I own the photos, ये क्लिक कर देना है। कहने का मतलब ये है कि जो भी फोटोग्राफ आपके मोबाइल फोन में है आपने खींची है, या आपके कैमरा में है आपने खींची है, वो आपकी है, आपके पास उसका कॉपीराइट है, ठीक है दोस्तों। ज्यादा परेशान मत होइएगा, यहां पर इसको yes I own the photo करके कंटिन्यू कर दीजिएगा। अब देखिए दोस्तों, हमने EyeEm photo selling mobile app के ऊपर हमने अपनी फोटोज डालकर या इमेजेस डालकर पैसे कमाने हैं, ठीक है। तो टैग्स यहाँ पर डालने आवश्यक हैं, क्योंकि देखिए EyeEm photo selling mobile app के ऊपर तो पहले से ही लाखों फोटोज पूरी दुनिया के लोगों ने डाल रखी हैं, तो आपकी फोटोज कैसे किसी कस्टमर की नज़र में आएंगी, ठीक है, वो कैसे आएंगी, वो टैग से आती हैं दोस्तों। तो ये जो EyeEm photo selling mobile app है, ये आपकी फोटो को चेक करके अपनी तरफ से सजेस्ट कर देता है कि ये इस तरह के टैग्स आप डालिए। अब देखिए दोस्तों, यहाँ लिखा है सिलेक्टेड टैग्स। अब यहाँ लिखा हुआ है सबसे पहले ह्यूमन हैंड, यानी मेरे फोटोग्राफ में हाथ दिख रहा है। पोर्ट्रेट यानी एक पोर्ट्रेट टाइप का एक ये फोटोग्राफ है। स्माइलिंग, मेरा फेस स्माइलिंग है। लुकिंग एट कैमरा यानी मैं कैमरा की तरफ देख रहा हूँ। थम्स अप यानी मैंने अपनी फिंगर एक ऊपर कर रखी है। हेड शॉट यानी मेरे सर का शॉट है ये, यानी मेरे सर को कंसंट्रेट करके ये फोटो खींची गई है। उसके नीचे देखिए कॉन्फिडेंस, यानी कि मेरे चेहरे पर एक कॉन्फिडेंस है। चेयरफुल यानी मैं थोड़ा स्माइल कर रहा हूँ। गेस्चरिंग मैंने किस तरह का जेस्चर दे रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद है फ्रंट व्यू, यानी कि फ्रंट व्यू है कैमरे का, उससे मेरी ये फोटो खींची गई है। कहने का मतलब ये है कि ये tags EyeEm photo selling mobile app ने पहले से ही डाल दिए हैं, ठीक है। नीचे लिखे हुए हैं सजेस्टेड टैग्स, उसके साथ में लिखा है ऑनेस्टी, फिर लिखा है वोटिंग, फिर index finger, formal portrait, citizenship, balding, ठीक है, क्योंकि मेरे सिर पर बाल नहीं है तो उसने बाल्डिंग लिख दिया कि अगर किसी को इस तरह का कोई व्यक्ति की फोटो चाहिए तो वो इस तरह से जो बाल्ड हो रहा हो, जिसने एक इंडेक्स फिंगर आगे कर रखी हो, ठीक है, शेव्ड हेड, ठीक है, या साइंटिस्ट, हो सकता है कि मेरा चेहरा एक साइंटिस्ट जैसा लगता हो। तो ये जो EyeEm photo selling mobile app है, ये अपनी तरफ से एक फोटोग्राफ को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए चेक करके ये सजेस्ट कर देती है कि भैया ये टैग्स लगा लो, ठीक है। तो आप चाहें तो एज इट इज लगा दीजिए या आप चाहें तो उसमें बदलाव कर सकते हैं, ठीक है। हम चाहें तो दोस्तों यहां पर ऊपर जहां लिखा हुआ ऐड अ न्यू टैग, यहां से अपनी तरफ से कोई टैग सोचकर यहां टाइप भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं सजेस्टेड टैग्स में से ही कुछ टैग्स अपने सेलेक्टेड टैग्स वाले सेक्शन में ऐड कर देता हूं, ठीक है। अब यहां पर मैं बाल्डिंग ऐड कर देता हूं, ये देखिए आ गया, ठीक है। शेव्ड हेड मैंने ऐड कर दिया, ठीक है। अब मैं जैसे जैसे सजेस्टेड टैग्स में से कुछ टैग्स चूज करके सेलेक्टेड टैग्स वाले सेक्शन में डालता जा रहा हूं, EyeEm photo selling mobile app मुझे नए नए टैग्स सजेस्ट करती चली जा रही है, ठीक है। तो मैं जितने मर्जी टैग्स यहाँ पर डाल सकता हूँ दोस्तों, ठीक है। और उसके बाद मैं जैसे ही ऊपर जहाँ पोस्ट का बटन है यहाँ क्लिक करूँगा तो मेरी ये फोटोग्राफ इन सब डिटेल्स और टैग्स के साथ EyeEm photo selling mobile app के मार्केट प्लेस में पोस्ट हो जाएगी, ठीक है। अब मैं पोस्ट पर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए दोस्तों, जहां पर नीचे आप देख सकते हैं जहां ये एरो का निशान है, पहले लिखा हुआ था जीरो फोटो, अब यहां पर एक फोटो मेरी डल चुकी है और वो फोटो यहां नीचे आ चुकी है। मैंने कुछ नहीं किया है, ये मोबाइल ऐप कुछ समय बाद यहां नीचे मेरे द्वारा या आपके द्वारा अपलोड की गई फोटो यहां दिखाती है और उसके बराबर में जहां लिखा हुआ मार्केट, वहां पर भी एक फोटो दिख रही है। यानी कि EyeEm photo selling mobile app के ऊपर मेरी एक फोटो मार्केट में बिकने के लिए डल चुकी है। अब देखिए जहां लिखा हुआ है मार्केट में, यहाँ क्लिक करके आपको दिखा भी देता हूं कि EyeEm photo selling mobile app के जो मार्केट प्लेस है वहां मेरी ये फोटोग्राफ कैसे दिखती है। मैं मार्केट के ऊपर क्लिक कर रहा हूं, देखिए अब आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है वन ऑल, यानी एक ही फोटोग्राफ अभी तक, ठीक है, तो ये एक ही दिखेगी, ठीक है। अब मैं इस फोटोग्राफ के ऊपर अगर एक बार अपनी उंगली से क्लिक कर दूंगा, देखिए मैंने क्लिक किया तो देखिए यहाँ पर ये इसका थोड़ा सा ये डिटेल्स खुल गई। अब देखिए मैंने जो लिखा था middle aged Indian in office, ठीक है, और उसके नीचे आप देख सकते हैं ये टैग्स डले हुए हैं। अब उसके बराबर में आप देख सकते हैं लिखा हुआ under review. EyeEm photo selling mobile app की जो टीम है वो इसको रिव्यू करेगी और उसके बाद ये फोटो लाइव हो जाएगी, कस्टमर्स इसको देख सकेंगे और अगर उन्हें पसंद आएगी तो वो इसको खरीदेंगे और मुझे इसका 50% कमीशन मिल जाएगा। तो इस तरह से मैं चाहूं तो और भी अपनी तीन चार फोटोग्राफ्स यहां पर अपलोड कर सकता हूं। आप चाहें तो जितनी मर्जी photographs EyeEm photo selling mobile app के ऊपर डाल सकते हैं दोस्तों। जितनी ज्यादा फोटोग्राफ डालेंगे उतना ज्यादा चांस होगा कि आपके फोटोग्राफ्स या आपके मोबाइल फोन या कैमरा में पड़े हुए नए पुराने फोटोग्राफ्स उतने ही ज्यादा बिकेंगे। तो दोस्तों ये तो एक तरीका हुआ EyeEm photo selling mobile app के ऊपर कमाई करने का, कि जिसमें आपने अपने मोबाइल फोन में या कैमरा में पड़े हुए पहले से ही फोटोग्राफ्स को यहाँ अपलोड कर देना है और कमाई करनी है यूएस डॉलर्स में या यूरोज में, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक और कमाई का तरीका है इसी EyeEm photo selling mobile app के ऊपर। अब मैं आपको वो भी दिखा देता हूं। अब देखिए जहां ऊपर ये बैक का बटन है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब दोबारा से बैक पर क्लिक कर दूंगा। अब आप देखेंगे दोस्तों सबसे ऊपर जो मेन्यू बार है उसमें एक कप सा बना हुआ है, ठीक है, मैं यहां क्लिक करूंगा। देखिए दोस्तों मैंने जैसे थोड़ी देर पहले आपको बताया था EyeEm photo selling mobile app के ऊपर ये दूसरा तरीका है कमाई करने का, यानी यहाँ पर जो कस्टमर है या कंपनियां हैं या क्लाइंट है आकर अपनी रिक्वायरमेंट डाल देते हैं कि भैया हमें इस तरह के फोटोग्राफ्स चाहिए, ठीक है, और सभी लोग आकर यहाँ पर उस पर्टिकुलर ऑर्डर या कस्टमर के लिए अपने अपने फोटोग्राफ्स अपलोड कर देते हैं। जिसके भी फोटोग्राफ्स कस्टमर या क्लाइंट को पसंद आ जाते हैं उसको पेमेंट मिल जाती है, ठीक है। इस प्रोसेस को कहते हैं कॉन्टेस्ट, ठीक है। देखिए बहुत सारे कॉन्टेस्ट हैं। ये सबसे पहला जो कॉन्टेस्ट है जहां लिखा हुआ है ऊपर EyeEm four days left, ये अभी ओपन है, इसके अंदर पार्टिसिपेट किया जा सकता है। हर बार दो तीन चार इस तरह के कॉन्टेस्ट ओपन रहते हैं। उसके नीचे और भी बहुत कॉन्टेस्ट हैं, आप देख सकते हैं। ये जो IWD है ये क्लाइंट का नाम है, ब्रिटिश जर्नल ऑफ फोटोग्राफी ये भी क्लाइंट का नाम है, लेकिन ये पूरा हो चुका है, यानी इस पर्टिकुलर क्लाइंट ने पहले ही फोटोग्राफ सेलेक्ट कर लिए किसी व्यक्ति के, उसको पैसा दे दिया, ये पूरा हो चुका है, ठीक है। उसके नीचे और है, ये सब पूरे हो चुके हैं। ये अलग अलग क्लाइंट हैं दोस्तों, बहुत सारे हैं, ठीक है। लेकिन सबसे ऊपर आपको ओपन कॉन्टेस्ट मिलेंगे जिनमें आप भाग ले सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दूसरा तरीका है। इसके अंदर भी फोटोग्राफ कैसे डालते हैं मैं आपको डाल के दिखा देता हूं। ये जो कॉन्टेस्ट है मैं इसी के ऊपर अपनी फिंगर क्लिक करता हूं तो देखिए ओपन हो गया। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है सेलिब्रेशंस फ्रॉम होम, यानी ये एक इस कॉन्टेस्ट का या रिक्वायरमेंट का थीम है, ठीक है। अब यहां से हम नीचे आएंगे। देखिए दोस्तों ये वो कॉन्टेस्ट है जिसमें कोई भी हिस्सा ले सकता है, आप भी ले सकते हैं, ठीक है।
और अपने फोटोग्राफ्स इस कॉन्टेस्ट की थीम से रिलेटेड ही डाल सकते हैं। ये फर्क होता है कि कोई भी फोटोग्राफ नहीं डाल सकते हैं। कॉन्टेस्ट जिस पर्टिकुलर कैटेगरी या थीम का है उसी तरह के फोटोग्राफ्स आप अपने रिकॉर्ड में से लेकर कहीं पे आपके मोबाइल फोन या कैमरा में है डाल दीजिए, या नहीं है तो स्पेसिफिकली खींच कर डाल दीजिए अपने कैमरा से या मोबाइल फोन से, ठीक है। अब वो यहाँ से जहाँ प्लस का साइन है डालते हैं। अब मैं आपको यहाँ दिखा देता हूं कि EyeEm की टीम की तरफ से ही कुछ फोटोग्राफ्स यहाँ डाले गए हैं, ये अंदाजा दिलाने के लिए आपको कि किस तरह के फोटोग्राफ्स या किस कैटेगरी या थीम के फोटोग्राफ आपको यहाँ डालने हैं, ठीक है। इससे आपको अंदाजा लग गया, ठीक है। और यहाँ पर देखिए जो प्लस का साइन है, यहाँ से आप अपने फोटोग्राफ डालेंगे। मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। अब प्लस पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर दो कैटेगरी खुल गई, सबमिट न्यू फोटो, यानी कि इस पर्टिकुलर थीम या कैटेगरी से रिलेटेड आप कोई फोटोग्राफ दोबारा से अपलोड करेंगे EyeEm mobile app के ऊपर। नीचे वाली कैटेगरी है चूज फ्रॉम प्रोफाइल, इसका मतलब यह है कि आपने पहले से ही जो दो चार पांच दस पचास सौ photographs EyeEm mobile app के ऊपर डाउनलोड कर रखे हैं, उनमें से आप चाहें तो कोई दो चार एक फोटोग्राफ चुनकर इस पर्टिकुलर कॉन्टेस्ट में डाल सकते हैं, अपनी तरफ से हिस्सेदारी और पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। मैं फिलहाल आपको एक नया फोटोग्राफ यहां पर इस कॉन्टेस्ट में कैसे अपलोड करना है वो दिखा देता हूं। सबमिट न्यू फोटो पर क्लिक कर दूंगा, गैलरी पर आ जाऊंगा। अब मैं यहां से एक अपना फोटोग्राफ चूज कर लेता हूं। अब देखिए यहां जहां EyeEm लिखा मैं इसे चूज कर लूंगा जस्ट वंस। अब देखिए फ्रेंड्स ये मेरा फोटोग्राफ आ गया। और पहले मैंने जैसे आपको बताया था कि EyeEm photo selling mobile app के इस फोटो एडिटिंग ऑप्शन को हम इस्तेमाल कर सकते हैं इसको एडिट करने के लिए, ठीक है। मैंने आपको बता दिया था इसका इस्तेमाल कैसे करना है, तो आपको अभी दोबारा नहीं बताऊंगा। अभी मैं इस फोटोग्राफ को एज इट इज ही छोड़ दूंगा। मैं अब यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर भी दोस्तों मुझे एक कैप्शन डाल देना है। यहाँ मैंने कैप्शन डाल दिया स्माइलिंग मैन इन ऑफिस, ठीक है। अब लोकेशन इसने पहले से मेरी ले रखी है, मैं चाहूं तो इसको एडिट भी कर सकता हूं। यहां पर क्लिक कर दूं तो मैं लोकेशन चेंज कर सकता हूं, मैनुअली कोई भी और लोकेशन डाल सकता हूं, ठीक है। अगर ये फोटोग्राफ किसी और लोकेशन पर लिया गया है, सेल ऑन मार्केट, जी बिल्कुल। और उसके बाद मैं यहां से इसको नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए यहां पर भी वो टैग्स सजेस्टेड भी दिखा रहा है और सिलेक्टेड भी दिखा रहा है, और ऊपर लिखा हुआ है add a new tag. Process वही है दोस्तों, हर फोटोग्राफ के साथ ये प्रोसेस हमें करना होगा, ठीक है, क्योंकि हम अपने फोटोग्राफ्स को बेचना चाहते हैं। तो जब तक कि हम कस्टमर या क्लाइंट या कंपनी जो फोटोग्राफ खरीदने आई है इस मोबाइल ऐप के ऊपर, जब तक हम उन्हें डिटेल्स नहीं देंगे फोटोग्राफ से रिलेटेड, ठीक है, तो वो फोटोग्राफ खरीदेंगे कैसे, फोटोग्राफ बिकेगी कैसे। तो आप जब भी फोटोग्राफ कोई भी डालेंगे, चाहे एक डालें या सौ, आपको ये डिटेल्स हर बार डालनी होती हैं, ठीक है। और अभी फिलहाल मैं इसमें कुछ चेंज नहीं कर रहा हूं, मैं अभी फिलहाल पोस्ट पर क्लिक कर दूंगा। थोड़ी सी देर इसको लगती है हमारा नया फोटोग्राफ हमारी प्रोफाइल में या हमारे पोर्टफोलियो में डालकर हमें दिखाने के लिए। अब देखिए ये लेफ्ट में जो आपको दूसरा फोटोग्राफ दिख रहा है ये अब यहां पर आ गया, ठीक है। अब मैं कॉन्टेस्ट में दोबारा से जाऊंगा, जहां पर ये कप का साइन है मैं क्लिक कर दूंगा। अब मैं दोबारा से एक कॉन्टेस्ट खोल लूंगा जहां पे मुझे पार्टिसिपेट करना है। अब मैं दोबारा से प्लस साइन पर क्लिक करूंगा। अब मैं चूज फ्रॉम प्रोफाइल करूंगा, क्योंकि मैंने फोटो तो अपने प्रोफाइल में या अपने पोर्टफोलियो में इस मोबाइल ऐप पर एक और डाल ही दी है, ठीक है। अब चूज फ्रॉम प्रोफाइल करेंगे और ये जो फोटोग्राफ है जो मैंने इस कॉन्टेस्ट के लिए ही डाली है उसको मैंने निकाल लिया और ऐड पर क्लिक कर दिया। अब देखिए नीचे लिखा हुआ है added one photo to mission, ठीक है। तो मेरा एक फोटोग्राफ अब इस पर्टिकुलर कॉन्टेस्ट में शामिल होने के लिए मैंने दे दिया है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से आपने EyeEm photo selling mobile app के ऊपर कॉन्टेस्ट में भी हिस्सा लेना है और वहां से भी कमाई की कोशिश करनी है। अब दोस्तों मैं आपको ये दिखाता हूं कि आप EyeEm photo selling mobile app पर फोटोज डालकर या अपलोड करके जो कमाई करेंगे वो आपके भारत के सेविंग बैंक अकाउंट में सुरक्षित कैसे पहुंचेगी। अब मैं यहां से बैक जाऊंगा। देखिए जो मेरा ये प्रोफाइल का आप देख सकते हैं सेक्शन, जहां पर एक ये इमेज बनी हुई है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए जहां ये राइट में ऊपर तीन डॉट्स है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। देखिए जहां अर्निंग्स लिखा है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए दोस्तों यहां लिखा हुआ है paypal, ठीक है। paypal एक इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे है, हंड्रेड परसेंट सेफ है। आप जो भी कमाई EyeEm mobile app पर करेंगे वो paypal के जरिए आपके भारत के किसी भी सेविंग बैंक अकाउंट में पहुंच जाएगी, चाहे वो सरकारी बैंक है या प्राइवेट बैंक है या सहकारी बैंक है, सब जगह पैसे paypal के जरिए आपके अकाउंट में पहुंचते हैं और बिल्कुल सेफ पहुंचते हैं। अगर आपका अभी तक paypal का अकाउंट नहीं बना है, आप चिंता मत कीजिए। जब आप EyeEm photo selling mobile app के ऊपर कमाई कर चुके होंगे तो paypal का अकाउंट बना लीजिएगा। paypal का अकाउंट सिर्फ दो मिनट में मोबाइल फोन पर बनता है, हंड्रेड परसेंट फ्री है। मैंने अपना खुद का बनाया हुआ है अपने मोबाइल फोन पर ही और उसका एक वीडियो शूट कर कर यूट्यूब पर डाल रखा है, ठीक है। मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप उसको फॉलो करके सिर्फ दो तीन मिनट में हंड्रेड परसेंट फ्री में अपना भारत का सेविंग बैंक अकाउंट paypal के साथ अटैच कर देंगे। paypal कुछ नहीं है, एक ईमेल आईडी होती है बस, ठीक है, और वो आप ही की ईमेल आईडी होती है जीमेल की, कोई भी आईडी जिससे आप paypal का अकाउंट बनाते हैं, बस वो जहां कनेक्ट लिखा है यहां पर वो डाल देनी है। और EyeEm photo selling mobile app से आप जो भी कमाई करेंगे फॉरेन एक्सचेंज में, यूएस डॉलर्स में या यूरोज में, वो सुरक्षित आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में पहुंच जाती है। तो फ्रेंड्स ये तो थी बात जहां तक अपने मोबाइल फोन में पड़े हुए फोटोग्राफ्स को बेचने की कोशिश करके यूएस डॉलर्स या यूरोज में कमाई कर लेनी है। इसके अलावा अगर आप एक फुल टाइम जॉब भी ढूंढ रहे हैं, अभी तक मिली नहीं है, तो मैंने काफी वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल रखे हैं जिनमें मैंने बहुत यूनिक ट्रिक्स के बारे में बताया है, जिनको फॉलो करके सैकड़ों हजारों लोगों की मन मुताबिक फुल टाइम जॉब्स भी लग चुकी हैं। मैं उन वीडियोस के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, आप जाकर उन्हें भी देख लीजिए, आपकी मन मुताबिक फुल टाइम जॉब भी जल्दी से जल्दी लग जाएगी। तो ये थी video friends, thank you very much.